Good afternoon everyone, I hope you are doing well. आप सब अपना और अपनी फैमिली का ख्याल अच्छे से रख रहे होंगे। जैसा कि आपको पता ही है कि हाल ही में विम्बलडन प्रतियोगिता संपन्न हुई है, जो कि जनरल अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो है से ही नहीं बल्कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। Wimbledon winners के बारे में आज हम पढ़ेंगे। पहले ये जानते हैं Grandslam tournament होता क्या है। Basically four most important annual tennis events होते हैं जो जिनसे मिलकर Grandslam बनता है। अब वो जानते हैं फोर इंपॉर्टेंट इवेंट्स कौन-कौन से हैं। पहला है Australian Open, इसके बारे में जानते हैं। ये जो होता है मिड जनवरी में होता है और हार्ड कोर्ट पर ही खेला जाता है और इसका जो प्राइस है वो है बयालीस पॉइंट सात मिलियन डॉलर। जो विजेता होता है उनको मिलता है ये Australian Open में। सेकंड है French Open, जिसे कि रोलैंड गैरोस डी पेरिस भी कहा जाता है और ये मई और जून के बीच खेला जाता है और ये क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। इसका बेस प्राइस, इसका प्राइस है 48 मिलियन डॉलर और राफेल नडाल को French Open का बादशाह कहा जाता है। उनके बारे में बाद में जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे विम्बलडन जो अभी फ़िलहाल में संपन्न हुआ, जिस पे आज मेन फोकस होगा, वो जून और जुलाई में संपन्न होता है, खेला जाता है और ये ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है, घास के मैदान पर। और इसका प्राइस क्या है, वो है 40.79 मिलियन। चलिए अब लास्ट वाला देखते हैं, US Open. ये अगस्त और सितंबर के महीने में खेला जाता है और हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। इसका सबसे ज़्यादा प्राइस होता है 50.4 मिलियन। सबसे ज़्यादा प्राइस 50.4 मिलियन US Open का है। यह क्वेश्चन डायरेक्ट Cds exam में पूछा गया है कि कौन से Grandslam में सबसे ज़्यादा प्राइस मिलता है। आप एक बार क्वेश्चन पेपर उठा के देख सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो विम्बलडन है वो सबसे पुराना है, वो 1877 में स्टार्ट हुआ था। फिर उसके बाद US 1881, French 1891 and in the last Australian Open 1905। चलिए अब विम्बलडन के बारे में जानते हैं, जिस पे आज हमारा मेन फोकस होने वाला है। ये जो विम्बलडन हो रहा है ये एक सौ चौंतीसवें नंबर का है। विम्बलडन मैन सिंगल्स टाइटल जो विजेता हैं उनके बारे में जानते हैं। आपके जो चैंपियन हुए हैं वो नोवाक जोकोविक हुए हैं। आप ये बताइए कौन सी कंट्री के ये, और रनर अप हैं मैटियो बेरेटिनी। इस इनके बारे में हमने आपको आज current affairs वाली वीडियो में पढ़ाया था। चलिए वुमेंस के बारे में जानते हैं। वुमेन सिंगल्स में चैंपियन हुए हैं एशले बार्टी और रनर अप हैं कैरोलिना प्लिस्कोवा। चलिए वुमेंस डबल्स जान लेते हैं। ये चैंपियन हुए हैं आपके शी सु वेई, एलिसे मार्टन्स और रनर अप वेरोनिका कुदरमेतोवा।
and Elena Vesnina. चलिए मेंस डबल्स देख लेते हैं। चैंपियन है Nikola Mektic and Mate Pavic. Runner up हैं मार्सेल ग्रेनोलर्स एंड होरेसियो जेबेलोस। चलिए आगे बढ़ते हैं, मिक्स डबल्स के बारे में जानते हैं। चैंपियन हुए हैं नील स्कूप्स स्कूप्सी डिजायरे कोसिजिक। रनर अप हैं Joe Salisbury and Harriet Dart. चलिए अब ये देखते हैं Grandslam leader board जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ देखने को मिलेगी। यहाँ पे ये चारों आपके ओपन दे रखे हैं, Australian Open, French Open, Wimbledon, US Open. यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, एक मिनट, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि दुनिया के बेहतरीन खिलाड़ी हैं वो हम लेके आए हैं रोजर फेडरर जो कि स्विट्ज़रलैंड से Australian Open छः बार जीत चुके हैं, French Open एक बार, विम्बलडन आठ बार, US Open पाँच बार, टोटल ट्वेंटी बैठेगा। नडाल स्पेन के हैं, Australian Open पे एक बार, French Open तेरह बार, इसीलिए उनको लाल बजरी का बादशाह कहा जाता है राफेल नडाल को। देखिए कितना ज़बरदस्त इन्होंने तेरह बार जीता है। उसके बाद बाकी भी जीते हैं पर you know thirteen बहुत बड़ी वो होती है गिनती। दो बार विम्बलडन, चार बार US Open, जोकोविक सर्बिया के नौ बार Australian Open, दो बार French Open, छः बार विम्बलडन, तीन बार US Open. अभी जो अभी जोकोविक ने जीता है, इसको जीतते ही इन्होंने इन तीनों दोनों की बराबरी कर ली है। अब इन तीनों के बीस बीस आपका ये Grandslam हो गए हैं, जो कि बड़ी बात है। जो हमने आज आपको पढ़ाया इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि आप मेंस का भी तो याद रखें ही रखें, मेंस, वुमेंस सिंगल्स, डबल्स का याद रखें और वुमेंस डबल्स का भी, ये डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएगा। और इसके अलावा आप ये देखें कि यहाँ पे ये सबसे पुराना कौन सा है, विम्बलडन एटीन सेवेंटी सेवन में स्टार्ट हुआ, एक एक सौ चौंतीसवें नंबर का था। और सबसे ज़्यादा मनी मिलती है आपकी इधर fifty point four U S Open पे। उसके अलावा ये देखिए कौन सा कौन से कोर्ट पे खेला जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए आज की क्लास यहीं पे ख़त्म करते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए good bye, take care, bye bye.